Gaddafi stadium की Exclusive updates एक बार फिर से आ चुकी हैं। वैसे यार मैंने थोड़ा टाइमिंग चेंज कर दिया है, अब आपको थोड़ा अर्ली वीडियो मिला करेगी। वैसे शाम के टाइम मैं करता हूं यूजुअली, क्योंकि बहुत ज्यादा हलचल मची हुई है इस वक्त सोशल मीडिया पे, सेम टू सेम कंटेंट आया जा रहा है। कल रात से मैं बहुत से लोगों के कमेंट्स देख रहा हूं जो कह रहे हैं कि शायद भाई वीडियो चोरी हो गई है, सब भाई चोर बन गए हैं ये वो। तो भाई ये इस तरह का सीन है कि आपको पता है गवर्नमेंटल लेवल पे काम हो रहा है Gaddafi stadium में, जो कि अलाउ नहीं होता हर किसी को कि जाके आराम से वहां वीडियो बनाए, सेम टू सेम जिस तरह पेशावर स्टेडियम का था। बट वहां पे जो सोर्सेज अब बैठे हैं, ये जो लेटेस्ट अपडेट्स देख रहे हैं ये मेरे पास आ रही हैं, लेकिन मुझसे पहले भी बहुत से ऐसे जर्नलिस्ट वगैरह है रिक्वेस्ट करते हैं कि शाहिद भाई हमें भी भेज दें, तो मैं उनको फिर भेज दिया करता हूं। तो जब उनके साथ शेयर हो जाए फिर आपको डिफरेंट चैनल से सेम सेम फुटेजेस देखने को मिल रही होती है। लेकिन खैर मैं अपने व्यूअर्स को हमेशा एक्सक्लूसिव फुटेज देता हूं। अगर मुझसे पहले कोई चैनल अपलोड कर देता है तो यार अच्छी बात है, वो भी आपको अपडेट दे, आप उनको भी सपोर्ट करें। खैर अपडेट्स मुझे बहुत पहले ही सोर्सेज से मिल जाती है, लेकिन उसमें फिर एडिटिंग, वॉइस ओवर ये सब कुछ करके काफी टाइम लग जाता है। तो ये आप लोगों का जो मसला बना हुआ है कुछ दिनों से कि शायद भाई different channel same to same cover कर रहे हैं, या तो मैं चोर बनाऊं या तो बाकी सब चोर है, ये क्या सीन है? तो भाई कोई चोर वोर का सीन नहीं है भाई। ये जो आज मैं आपको फुटेजेस दिखा रहा हूं ना, आप पूरे यूट्यूब Facebook में जाके देख लें, किसी भी चैनल से आपको ये दिखने को नहीं मिलेगा। तो कहने का मेरा मकसद ये है कि सबसे अर्ली मेरे पास अपडेट्स आ जाती हैं, लेकिन एडिटिंग वगैरह में टाइम लगता है। चोर कोई नहीं होता कि एक दूसरे का कंटेंट चुरा के अपलोड कर रहा हो, सब भाई अपलोड कर रहे हैं, अच्छा काम है, सबको अप्रिशिएट करें, एक दूसरे से परमिशन लेके फिर जाके अपलोड किया जाता है। तो ये आप लोगों के सारे कंसर्न्स थे। खैर आते हैं अपडेट्स की तरफ। बहुत ही अलग लेवल का आज काम हुआ है। जैसे कि लास्ट टाइम आपने स्टेयर्स देखा था इनसाइड pavilion का, इन्होंने रेडी किया था, बट आज आपको कॉलम समेत जो pcb हेडक्वार्टर है, साथ साथ जो स्टेयर्स हैं माशाल्लाह आप देखें इन्होंने स्टेप्स भी अब रेडी कर दिए हैं। तो ईच एंड एवरीथिंग आज की वीडियो में बात करेंगे। वीडियो को लाइक कर लें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपके साथ इसी तरह से Exclusive अपडेट शेयर करता रहता हूं। बढ़ते हैं अपडेट्स की तरफ। सबसे पहले भाई main pavilion साइड पे बड़ा ही एक्सक्लूसिव काम चल रहा है। आपको पता है कल इन्होंने सीढ़ियां रेडी की थी, I mean just इन्होंने गार्डर्स बिछा दिए थे, बट बीच का जो हिस्सा था फ्रेम्स लगाना वो बाकी था। खैर वो आगे चल के देखेंगे। साथ साथ नीचे आप साइड पे देखें जो खुदाई वाला एरिया था वहां पे फाइनली इन्होंने मिट्टी डाल के लेवलिंग कर दी है। ये जगह बिल्कुल इन्होंने साफ कर दी है, जैसे किसी ने झाड़ू लगा दिया हो। तो कल मैं आपको बैक साइड से दिखा रहा था, लेकिन आप देख लें नीचे जो आरसीसी वॉल साइड है बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया है। अब आहिस्ता आहिस्ता यहाँ पे पाइलिंग वर्क होगा एंड आपके कॉलम्स बनेंगे, जस्ट लाइक जिस तरह आप ये देख रहे हैं इन्होंने लाइन लगा दी है कॉलम्स की। इस पर भी खैर आएंगे। आज हम सबसे पहले टूर करेंगे main pavilion का जो स्टील स्ट्रक्चर का बन रहा है। प्यारे दोस्तों वर्कर्स इस वक्त लेफ्ट साइड पे शिफ्ट हो गए हैं। इमरान खान इंक्लोजर साइड का जो पोर्शन है यहाँ पे काफी वर्क रिक्वायर्ड था। जिस तरह से आपको पता है ऊपर फर्स्ट फ्लोर की छत एंड साथ साथ जो second floor है वो भी पूरा का पूरा रहता था, लेकिन अब देखें वर्कर्स यहाँ पे शिफ्ट हो गए हैं क्योंकि राइट साइड कंप्लीटेड है, ऊपर इन्होंने लेंटर डाल दिया, ईच एंड एवरीथिंग कंप्लीट है। तो भाई डे नाइट काम हो रहा है, इस वजह से गार्डर्स काफी क्विकली ये लोग लगा रहे हैं। जैसे आप देख रहे हैं इन्होंने बाहर जो मटेरियल रखा था वो आहिस्ता आहिस्ता अब अंदर लाना शुरू कर दिया है। पवेलियन का आप इनसाइड देखें, गार्डर्स आपको जगह जगह पे पड़े नजर आ रहे हैं। तो अब वर्कर्स कहने का मकसद है कि मशीनरी लेफ्ट साइड वाला जो पोर्शन है उस पर अभी जा चुकी है, वहां पे आपका फर्स्ट फ्लोर की छत एंड साथ जो second floor है वो भी अभी बाकी है। तो भाई जो main pavilion का ओवरऑल स्ट्रक्चर आप कह ले वो लेफ्ट साइड की वजह से काफी अधूरा अधूरा सा रह रहा था, लेकिन अब जैसे ही यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर कंप्लीट होगा तो उसके बाद आपको काफी मैसिव किस्म की यहाँ main pavilion स्टील स्ट्रक्चर का फर्स्ट फ्लोर के साथ नजर आ जाएगा। यार मैंने ऊपर छत की फुटेज आपके साथ शेयर नहीं की, वो भी मैं मंगवा लेता हूं। जितना भी मैं आपके साथ फुटेज शेयर कर रहा हूं ये खुद ही मैं एक्सक्लूसिव जाके इंजीनियर से बात करके फुटेजेस मंगवाता हूं। तो भाई अब मजे की बात यह कि लेफ्ट साइड पे धड़ाधड़ जो बीम्स हैं वो डलना शुरू हो गए हैं। थोड़ा सा हम अंदर चले जाते हैं, देखिए सामने जो स्टेयर्स हैं, जितने भी यहाँ पे फ्रेम्स पड़े थे ये कल की फुटेज में आप देख लें, जगह जगह पे आपको जो लोहे के फ्रेम नजर आ रही हैं ये इनको यूज किया गया है स्टेयर्स के तौर पे। एंड आप देखें पूरा जो स्टेयर केस है वो अब रेडी हो गया है second floor के लिए। एंड मैंने आपको कल भी बताया बहुत अच्छे से यहाँ पे अंदर की जगह यूटिलाइज हो रही है। स्टेयर्स ऊपर फ्लोर के लिए भी पास है, नीचे बेसमेंट का भी दो तीन कदम आगे आप जाएंगे तो आपको स्टेयर्स मिल जाया करेंगे। बाकी जो pcb का हेडक्वार्टर है उस पर भी थोड़ी नजरें डाल लेते हैं, आजकल की क्या सिचुएशन है। देखें यार जो second floor के पिलर्स हैं वो तो ऊपर तक जा चुके हैं, लेकिन मजे की बात ये कि राइट साइड का हिस्सा अधूरा रह गया था। जिस तरह का pavilion का लेफ्ट साइड रहता था उसी तरह से pcb बिल्डिंग का राइट साइड पोर्शन था जिस पर अभी काम कंप्लीट हो चुका है, वहां पे भी लेंटर डाल दिया गया है एंड अब इसको वेटिंग लिस्ट में डाल दिया गया है। यानी जो pcb हेडक्वार्टर है उसके सारे एफडब्ल्यू वर्कर्स फिलहाल वेट कर रहे हैं कि ये जगह सूख जाए, उसके बाद ये सारे पाइप शटरिंग जितना सामान है इसको हटा दिया जाएगा, तो फर्स्ट फ्लोर आपको फिर इजीली नजर आ जाएगा। इस वजह से ये काम थोड़ा सा आपको डिले सा लग रहा होगा pcb हेडक्वार्टर का। तो खैर भाई अब थोड़ा सा मूव ऑन करते हैं, जो आउटफील्ड में काम हो रहा है स्टैंड्स की एलिवेशन के लिए, भाई उस पर थोड़ा आ जाते हैं। यार कितना इंतजार करवाओगे, कब से हम देख रहे हैं यही कॉलम्स एंड पाइल वर्क जारी है, कोई एक इंक्लोजर तो रेडी करवा दो ताकि हमें तसल्ली हो जाए कि स्टैंड्स कितना एक्सटेंड हुए हैं। ऐसा ना हो बाद में फिर लड़ाइयां हो रही हो कि भाई ट्रेंच तक करीब नहीं है ये वो, तो एक इंक्लोजर एटलीस्ट के रेडी हो जाना चाहिए। एंड यस आपका जो राजाज इंक्लोजर है वहां पे सेकेंड एंड थर्ड कॉलम्स के लिए भी काम शुरू हो चुका है। इंशाल्लाह ड्रोन फुटेज में आपको दिखाऊंगा। साथ साथ जो ट्रेंच है मुझे नजर आ रहा है, टेढ़ी आंख से मैं देख रहा हूं भाई, नीचे जो ट्रेंच है वो भी इन्होंने पक्का कर दिया है। पहले आपको याद होगा यहाँ पे शटरिंग लगा था, लेकिन कंक्रीट डाल के कारदार इंक्लोजर, माजिद खान, फजल महमूद ये सब आ जाता है, वहां पे ट्रेंच अभी पक्का होना स्टार्ट हो गया है। मशीन्स की लाइन लगी हुई है माजिद खान साइड से लेके फजल महमूद तक, एक के बाद एक हैवी क्रेन आपको नजर आ रहा होगा। एंड सुबह सुबह का टाइम था ग्यारह बारह बजे, एंड आप देखें वर्कर्स अपनी तैयारियां कर रहे थे काम का आगाज करने के लिए। वैसे तो रात के टाइम भी हो रहा होता है। बाकी आप फोकस यही रखिए कि जो स्टैंड्स की एलिवेशन है इसके लिए काफ़ी मैसिव किस्म एंड काफ़ी तेज़ी से काम हो रहा है। एंड आपको आने वाले एक हफ्ते में शायद हो सकता है कि राजाज इंक्लोजर पे स्टैंड बनना भी स्टार्ट नज़र आ जाए, क्योंकि गार्डर्स ऑलरेडी यहाँ पे मौजूद हैं, सिर्फ यहाँ पे इनको फिट करवाना है नट बोल्ट्स की मदद से। तो राजाज इंक्लोजर भी आप ज़रा एक नज़र देख लें, वहाँ पे काफ़ी सारे कॉलम्स रेडी हैं एंड सिर्फ सामने के नहीं, बैक साइड पे जो दो दो हैं वो भी अभी बनना स्टार्ट हो गए हैं। इनके लिए लोहे के सांचा जो मैंने आपको बताया था ना, ये बनाना भी काफ़ी टाइम ले लेता है। तो ये नहीं है भाई कि डिगिंग हो गई एंड कंक्रीट डाल के कॉलम कॉलम बनेंगे तो आपके इस लोहे के फ्रेम से बनेंगे, जिसके लिए बाहर outside of the stadium F W workers लगे हैं, एक एक सांचे को मेजरमेंट के हिसाब से फिर बना रही है। तो ये आपके साथ कुछ आउटफील्ड की अपडेट शेयर की, थोड़ा आप इंतजार कर लें, आने वाले हफ्ते में आपको दिखाऊंगा कि स्टैंड की एलिवेशन किस तरह से हुई है। एंड खुशी की बात यह है कि थ्री डी मॉडल्स को देख के अंदाज़ा हो गया है कि स्टैंड बहुत ज़बरदस्त तरीके से एक्सटेंड हो रहे हैं ट्रेंच तक। तो चैंपियंस ट्रॉफी जिस तरह से एक बहुत बड़ा इवेंट है, उसके लिए जिस लेवल तक काम होना चाहिए था, pcb वालों ने, नेस्पाक वालों ने कर कूर के कर कूर के, वो कहते हैं ना डूबते को तिनके का सहारा, वो काम किया इस Gaddafi stadium के साथ। रूफ गिराना, ये सब कुछ करना, ये टाइम पे होना चाहिए था, ना ही कोई मैनेजमेंट नज़र आई। और मैं आपको चीख चीख के ये बोलता था कि भाई ये थ्री डी मॉडल्स जो आ रहे हैं, टाइम को देख के मैं कहता हूँ पाकिस्तानी कंपनी तो दूर की बात, बाहर की जो कंपनीज हैं वो भी ये काम टाइमली नहीं कर सकती। भाई अमेरिका थोड़ी है कि आपके दस दिनों में स्टेडियम रेडी हो। बस भाई फेज टू की तरफ आप नजरें मुड़ा लें, जो रूफ आपका पूरा रहता है वो चैंपियंस ट्रॉफी के बाद उसका डिजाइन फिर अलग से आएगा थ्री डी का। एक तो यार ये बीडीपी पैटर्न से और कुछ ना बनाओ, एक मॉडल के बाद दूसरा मॉडल बना दे, फिर कहेंगे नहीं आधा रूफ होगा Gaddafi stadium का, आधा रूफ नहीं होगा, क्योंकि आधे लोगों को धूप सेकना पसंद है, आधे को नहीं है, इस वजह से हम हाफ लगाएंगे हाफ नहीं लगाएंगे। तो इस तरह के आपको फनी फनी सीन्स फिर दिखेंगे बीडीपी पैटर्न से। तो खैर आप देखेंगे चैंपियंस ट्रॉफी के बाद Gaddafi stadium में मजीद क्या ब्यूटी में इजाफा कराते हैं। तो आज के लिए इतना ही काफी था। सबसे पहले एक्सक्लूसिव अपडेट शेयर की तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।